Hello everyone, मैं विश्रुजीत सिंग, आप सभी का दी इनप पिस्वागत करता हूँ दोस्तो आज किस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 09 का Unit 7 पढ़ने जारे हैं जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे Unit के अंदर में कितने lessons हैं उन lessons के basis पे किस तरह के questions बन सकते हैं, क्या topics बन सकता है, topic के answer क्या हो सकते हैं उसको हम short में discuss करेंगे बहुत ही useful video होने वाली है आप सभी student के लिए कम समय में आप easily अपने unit को cover कर सकते हो, syllabus को cover कर सकते हो चले unit को start करते है unit 7 की में बात करूँ, तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं, रास्टी आंदोलन तथा समाजिक समूँ अब देखो, national movement अपने चरण पे था, ठीक है बहुत ही तेजी से आगे बढ़ रहा था, भारत को सोतंतरता मिलने वाली थी पर वहाँ पे सिर्फ एक वेक्ती की सतंतरता थी नहीं वो, ठीक है, एक वेक्ती, एक समूँ की सतंतरता थी नहीं वहाँ पे अलग-अलग समाजिक समूँ की भागिदारी थी चाहे आप जमिदार वर्ग की बात करो, पुंजी पती वर्ग की बात करो, मजदूर की बात करो, किसान की बात करो, अमीर की बात करो, गरीब की बात करो, सभी वर्ग की भागेदारी उसके अंदर में देखने के लिए मिलते हैं तो हमने यहाँ प्राट वण हम इसका पढ़ चुके हैं, पार्ट तू युनिट सेवन के अंदर में हम बात करेंगे, पहला चैप्टर जो हमारा आएका 29 जिसे में हम बात करेंगे, रास्टि है आंदोलोन और महिलाएं. अब रास्टी आंदोलों के अंदर में महिलाओं की क्या भूम का रही उसके बारे में हम डिस्कुस करें तो यहां पर दो कोशन बनकर आते हैं पहला कोशन तो यह रहता है कि भारती रास्टी आंदोलों के अंदर में महिलाओं की क्या भूम का रही पहला question यही है नेर्मल सिम्पल तो देखो यह देखा गया कि महिलाएं जो थी वह ज़्यादा सेंसील थी ठीक है आंदलोनों के अंदर में जो पूरुस थे जितने भी थे पूरुस वह आंदलोन जितने भी गांदी जी के जो आंदलोन थे वह थोड़े सांती वाले आंदलोन ठीक है अहिंसा वाले आंदलोन थे जिसमें हमें लड़ाई ज़ड़ा नहीं करना था पर पूरुस जीतने भी तो वह उगर थे जल्दी उगरो जाते थे जिसके कारण से वह उस आंदलोन को सही तरीके से लीड नहीं कर पाते थे तो गांदी जीन इस फॉल्ट को देखा और और वहां पर महिलाओं को आंदलोन समर्पित किया, महिलाओं के हात में आंदलोन दिया और जब पूरुस जील चले जाते थे तो उनकी पत्नियां उस आंदलोन को आगे बढ़ाती थे यह हमें देखने के लिए मिलता है इसके अंदर में कई सारे महिलाओं के आपके नाम दिख जाएंगे जैसे सुचृता करपलानी, गर्जाबाई, मिर्दला, साराबाई, गांधी तो इस तरगे कई सारे जो नाम है वो इसके अंदर में famous हैं और कई सारे महिलाओं को लेके किताबे लिखी गई ठीक है कई सारे जो magazine होते थे उसके अंदर में छपने लगा ठीक है कई सारे books लिखी गए जहां पर महिलाओं के सक्ति को दिखाया जाने लगा महिलाओं को जागरूत करने की कोर्सिस की जाने लगी महिलाओं के basis पे वहां पे चीज़े बनाए गई गई महिला ग्रूप्स बनाए गए जो उन चीज़ों को लीड करते थे तो वहां पे आपको वह बताना है किस तरसे रास्ट्य आंदर महिलाओं की भागीदारी रहती है यहाँ पे एक कुशिन ये भी बन जाता है कि गांधी जी ने किस तरसे महिलाओं को सारवजनिक परिवर्तन जो मतलब गांधी जी महिलाओं के जो यूगदान थे उनके जीवन में किस तरसे सारवजनिक परिवर्तन का काम किया जैसे महिलाएं पहले क्या थी, कि उसरीफ घरबारी का काम कर रही है, घर के अंदर में तक सीमित हैं, तो किस तरच उनके जीवन में स्तारवजनिक परिवर्तन का काम किया गांधी जी ने, वो यहाँ पर आपको डिफाइन करना है, तो जैसे मैंने पहले ही बताया, कि गांधी जी ने क्या जो भी आंदोलन देखने के लिए मिलता है, वहाँ पर समान भागेदारी की बात करते हैं, वहाँ पर किसी को कम ज्यादा बढ़ा चोटा की बात करते हैं, वहाँ पर सबको समान भागेदारी की गांधी जी ने आपर बात करी, ठीके तो यहाँ पर इस क्या उनक रहेगा औरत भी रहेगा तो वहां पे पहां पर दोनों की भागवरेदरी समाण उनेुशिए उसके बारे में Hair में लिस्ट कई अधिक रहरा समान अधिकार की कि बारे में भात किया गया बाबसाव शुबतर आंगली तर एक कोश्चिन मंत क्या राता है कि राष्टवादी आंदोलन के अंदर में दलीतों की भूमी का ठीक है यहां पर सबसे बड़ा एक दिश्टीक हो नहीं रहता है कि अस परसता जो अंटेचबिलेटी थी उसको लेकर यहां पर मुहीम छोड़ा छेड़ा गया ठीक है कि अस को दूर किया जाए जो दली थे उस समुदाय को भी आंदोलन में में स्ट्रीम में लाया जाए ठीक है अंदोलन के अंदर में सामिल किया जाए ठीक है समाजिक सुधार की जवरत है उसको किया जाए ठीक है जो सच जीवन उनको भी दिया जाए जैसे गांदी जी का आप पटेज मिलती है जब गांधी जी साफस्फाइब कर रहे होते थे तो वह चीजें वहाँ पर देखने के लिए मिलता है सिख्छा कदिकार सोचता कदिकार समाजिक सुद्वार कदिकार असपरस्था कदिकार इन सब चीजों के बारे में participate कर रहा था तो यहां पर कुछ खास question ही बनता है पर एक question यह बजुरू बनता है कि जो 1885 से लेकर ठीक है 1885 से लेकर 1914 तक का जो पूरा दोर रहता है वहां पर Congress की Muslimों को लेकर क्या भूम का रहती है इसको लेकर यहां पर question बन जाता है तो इसको आपको answer देना पड़ेगा तो यहां पर नॉर्मली देखोगे न मुस्लीम और Congress का यहां पर समर्थन की बात करता है इसका reason यह रहता है कि जो Congress Party की स्थापना थी हो अंग्रेजों के द्वारा की गई थी ठीक है अंग्रेजों ने इसकी स्थापना करी जिसके काई से लोगों को लगता था है कि हमारी बात तो करता ही नहीं है और वहां पर इस तरह से वॉक करते है ठीक है तो आपको यहां पर थोड़ा सा define करना पड़ेगा कि Congress का क्या role रहता है क्या उसका step रहता है क्या उसके moments रहते है ठीक है कमेंट करके बताएं अगर वीडियो वैलिवल है तो like, share, subscribe जरूर करें और अगर आप MA history का नंबर अच्छे लाने चाहते हो हमारे साथ MA complete करना चाहते हो तो हमारे चैनल को join कर सकते हो subscribe के बगल में join का बटन है एक चोटा सा amount pay करके per month आप हमारे साथ में join करके अपना MA history complete कर सकते हो तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care all the best